आप कभी भी जरूर सुने होंगे पर्चाधारी के बारे में। पर्चा जो है मतलब जमीन का, आपके जमीन का जो है पर्चा बना लेना। तो आज जो डिस्कस करने वाले हैं, बताने वाले हैं आपको, वो जमीन मालिक और पर्चाधारी कि ये पर्चा बनता कैसे है और वो पर्चा जो होता है, जिसको पर्चाधारी आप जो पर्चा बना लिया है तो वो बासगीत पर्चा भी बोलते हैं। कैसे पर्चा बनाया जाता है, कैसे बनाना होता है, क्या होता है ये पर्चा, बासगीत पर्चा को रद्द कैसे किया जाता है और बासगीत पर्चा का जमीन वापस कैसे मिलता है, ये सारा नियम जो है आज आपको बताने वाले हैं। आपके साथ भी कहीं ना कहीं हो सकता है हुआ होगा, नहीं तो हो सकता है भविष्य में हो। तो जानकारी बेहद जरूरी है, अहम जानकारी है, आपको जानना चाहिए कि ये पर्चा कैसे बनता है जमीन का। चलिए समझते हैं, सब करते हैं क्या होता है ये बासगीत पर्चा। आप देखें कि ये प्लॉट है और ये प्लॉट का कोई अगर मान लेते हैं पर्चा बना लेता है, जिसे 529 नंबर का ये जमीन का ये प्लॉट है और इसका कोई पर्चा बना लेता है, मतलब क्या हुआ, कौन बना सकता है पर्चा, क्या होता है पर्चा। देखिए सरकार का एक नियम है, ये नियम कहता है कि वैसे लोग जिनके पिता भी भूमिहीन थे और वो भी भूमिहीन हैं, पिता के पास भी कोई भी जमीन नहीं है और वो वो भी खुद भूमिहीन है, मतलब उसके पास जो है रहने के लिए भी जमीन नहीं है, तो उसको ये बासगीत पर्चा जो है सरकार के तरफ से, अब वो सरकार के योजना के तरफ से डिपेंड करता है कि कितना दिया जाए, ठीक है। तो हर राज्य में ये जो है अलग-अलग अपना नियम है राज्य सरकार के द्वारा। जो ये कानून है बासगीत पर्चा का, उसको सरकार Follow करके अपना नियम नियम निकालती है कि इतना जो है जमीन, अब वो एरिया जो है हर जगह का अलग-अलग हो सकता है, इतना जमीन जो है इसको घर बनाने के लिए पर्चा दे दिया गया। लेकिन उसमें भी रीजन है कि ये जो पर्चाधारी होते हैं, पर्चा जो बनाते हैं, ये उन जमीन का बना सकते हैं अगर उस जमीन पे वो रह रहे हैं, मतलब जमीन आपकी है, जमीन का मालिक जो है इसका कोई और है। अब ये मालिक कोई और है लेकिन इस जमीन पे वो बहुत पहले से रह रहा है ना, तो ऐसा हो सकता है कि अगर ये जो है वहां पे रह रहा है तो उस जमीन का वो पर्चा बना सकता है। अगर वो भूमिहीन है, उसके पिता भी भूमिहीन है, उसके पास कोई भी जमीन नहीं है, तो वो पर्चा बना सकता है। मतलब पर्चा आप यही समझ लें कि भूमिहीन को रहने के लिए रैयती जमीन से कुछ मतलब हिस्सा, ऐसा नहीं कि पूरा जमीन दे दिया जाएगा जाएगा कुछ हिस्सा पे जो है एक तरह से अधिकारी को आदेश दिया जाता है। अब ये राज्य सरकार का अपना अधिकारी होते हैं, उनको आदेश दे दिया जाता है कि अगर ऐसा भूमिहीन के पास ग्रामीणों का जो है एक तरह से वेरीफाइड के बाद, मतलब ग्रामीणों का एक वेरीफाइड, अब जिसको पंचनामा बोल सकते हैं, उसके बाद मतलब ऐसा नहीं कि ग्रामीणों का भी सहयोग होना चाहिए, है ना, तभी तो वो वो व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति चला जाएगा, बोलेगा नहीं मेरा पर्चा बना दीजिए, तो ये भी संभव नहीं है। तो अधिकार मतलब वो कहीं ना कहीं उसमें ग्रामीण का सहयोग होता है, आपका पर्चा जो है कटता है, उसमें बहुत सारे ग्रामीण का भी सहयोग होता है। तो उसके बाद जो है वो अधिकारी को दिया जाता है और उस व्यक्ति का जो है पर्चा काट दिया जाता है, मतलब उसको एक तरह से कर्मचारी पटवारी के द्वारा वेरीफाई किया जाता है कि व्यक्ति सही में उस जमीन को दखल किए हुए है और उसका वहाँ पे घर है। अगर उसको लगता है कि हाँ ये सही बात है तो फिर उसका ताकि उसको वहाँ से कोई हटा नहीं सके। लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है कि पर्चा जो है गलत तरीके से भी काट दिया जाता है, जमीन जो है उसके कब्जे में नहीं है और फिर भी उसका वो पर्चा कटा लिया, है ना। और या मान लेते हैं कि जमीन पे जो है पर्चा कटा लिया फिर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, तो आपको उस समय रोकना चाहिए, आपको उस समय रोकना चाहिए, रोकना ही होगा, कब्जा करने फिलहाल नहीं देना अगर आप चाहते हैं कि वो कब वहां पे नहीं रहे तो ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं वहां पे रहे तो यहाँ पे उसका जो पर्चा बना, पर्चा तो उसी केस में बन सकता है अगर कोई इलीगल वे में, मतलब उसके पास पहले से जमीन है फिर पर्चा बना लिया तो वो पर्चा मान्य नहीं होता है। सिर्फ बना लिया अवैध तरीके से लेकिन आप उस पर एक्शन नहीं लिए, जिस दिन आप एक्शन ले लेंगे ना तो वो अमान्य हो जाएगा, वो रद्द हो जाएगा, रद्द हो जाएगा, ठीक है। तो दूसरा सवाल जो है हम वही डिस्कस करने वाले हैं कि जो बासगीत पर्चा है उसको रद्द कैसे करें। देखिए अगर मान लेते हैं कि जो आप ये प्लॉट देख रहे हैं 529 नंबर का, ठीक है, अब ये जो प्लॉट है, यानी ये जो प्लॉट है, इस प्लॉट पे उस व्यक्ति का दखल नहीं है जो पर्चा बना रहा है, ठीक है, ये दखल नहीं है, लेकिन इसका पर्चा काट दिया गया। हो, हो सकता है ग्रामीणों का सहयोग भी हुआ होगा, पर्चा लेकिन कट गया। फिलहाल आपको क्या करना चाहिए, फिलहाल इस पर्चा को रद्द करने के लिए आपको जिला अधिकारी के पास तुरंत आवेदन करना चाहिए, इसलिए कि वहां पे जो ये पावर है कि ये वो जो है पर्चा को रद्द कर सकते हैं और सीओ को आदेश देंगे कि ये जो है यहाँ पे इसको रद्द किया जाए उनके द्वारा वेरीफाई करने के बाद। इसलिए कि जो ये पर्चा है अगर उस व्यक्ति का दखल नहीं है, मतलब जो पर्चा बनवा रहा है अगर उसका दखल नहीं है तो फिर पर्चा वो तुरंत नहीं बनवा सकता। उसका दखल मतलब वो एक तरह से झोपड़ी भी बना के, है ना, वहां पे रह रहा है अगर, तो उसको, और वो भूमिहीन है, उसका पिता भी भूमिहीन था, मतलब उसके पास कोई भी जमीन घर के लिए बनाने के लिए भी नहीं है, तो वो उसको जो है पर्चा सरकार के द्वारा काट दिया जाएगा। लेकिन अगर वैसा नहीं है, उसके पास जमीन है, उसके पिता के पास भी जमीन था, उसके बाद ये कंडीशन होता है कि जो है कि पर्चा बना लिया, अवैध तरीके से आपका दखल भी कर लिया, तो उस केस में आप जो है एक्शन ले सकते हैं, उसका पर्चा को रद्द करवा सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि ज़मीन मालिक के पास ऑप्शन नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये ज़मीन पे पहले से रह ही रहा है और बहुत पहले से इनके पुश्त भी रहे हैं लेकिन इनके पास ज़मीन नहीं है, तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर एक टुकड़ा छोटा सा अगर सा अगर ले भी ले तो ठीक है। लेकिन जो है एक तरह से अगर अवैध तरीके से कोई दबंगई करके अगर करता है तो आपको ज़रूर एक्शन लेना चाहिए। और फिलहाल अगर गलत तरीके से कोई पर्चा बनाता है तो आपको वहाँ पे रोकने का भी प्रयास करना चाहिए अगर वो दखल करने की कोशिश कर रहा है तो। अब अगला सवाल उठता ये है कि ये जो पर्चा बनता है तो जमीन वापस कैसे मिलता है। देखिए, पर्चा का जो वैल्यू है वो तभी तक होता है जिस व्यक्ति के नाम से पर्चा है, वो व्यक्ति जब तक जीवित है तब तक उसका लैंड का टैक्स का रसीद वगैरह सब कुछ कटता है। मतलब आप देखें कि उसका जो जमाबंदी भी कायम होता है, सब कुछ में वो लिखा हुआ रहता है बासगीत करके ऐसे, ठीक है, आप देखे होंगे ऐसे करके बी ए एस ऐसे करके मतलब मेंशन हर जगह अपना जो है वो रहता है। उससे ये पता चले कि ये जो है किसी रैयती का किसा पर्चाधारी है, और पर्चाधारी मतलब वो अपने जीवन काल के लिए मालिक है, उसके बाद नहीं है। उसके बाद वो मालिक उसका अगला पुश्त तभी बनेगा जब उसके पास भी इतना समय में कोई भी जमीन नहीं होगा। अगर उसके पास कोई भी जमीन हो गया तो वो पर्चा जो हो जाएगा वो रद्द हो जाएगा। अब ठीक है, आप नहीं करवाना चाहते हैं तो अलग बात है, वो तो उस पे रहेंगे ही, लेकिन अगर कोई भी पर्चाधारी जमीन खरीद लिया, सब कुछ खरीद लिया, तो अब वो वहां तो गरीब तो रहा नहीं, भूमिहीन तो रहा नहीं, ठीक है, तो वो पर्चा आप चाहेंगे तो कानूनी तरीके से, आप चाहें तो सिविल कोर्ट में भी याचिका दायर करके उसको रद्द करवा सकते हैं। और ये साबित लेकिन आपको करना होगा उसमें कि जो व्यक्ति अभी पर्चाधारी है और उसके पास भी संपत्ति है, मतलब वो अपनी कमाई से बहुत हद तक संपत्ति वो खरीद लिया है, उस केस में उसका पर्चा जो है वो पर्चा जो है वो अमान्य माना जाएगा। और ऐसे भी पर्चा जो है वो तभी तक पर्चा का वैल्यू होता है जब तक वो व्यक्ति जीवित है। आगे वो पर्चा उसके नाम पर तभी कायम होगा जब उसके पास भी जो है किसी भी तरह का या उसके इतने दिन जो टाइम पीरियड में भी किसी भी प्रकार का कोई संपत्ति नहीं खरीदा गया हो, तो उस केस में जो है पर्चा यहाँ पे बेटे के नाम से फिर जो है ट्रांसफ़र हो सकता है, अन्यथा या बेटे को जो है दोबारा पर्चाधारी बनाया जा सकता है, अन्यथा नहीं बनाया जाएगा, अन्यथा वो ज़मीन आप वापस ले सकते हैं। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए, कोई अगर ज़मीन मान लेते हैं कि लंबे समय से दखल में रखे हुए है तो इतना आसानी से कोई वापस देना नहीं चाहता है, तो इसलिए इस केस में जो है न्यायालय का सहारा लेना पड़ सकता है और पड़ता ही है। इसलिए कि बहुत दिन से जो दखल में है वो आपको ऐसे मौखिक तौर पे ऐसे नहीं करे कहेगा कि हाँ अब हम ज़मीन खरीद लिए हैं, अब आप अपना संपत्ति वापस ले लीजिए, तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है हमारे देश में। आ, लेकिन भविष्य में हो, लेकिन आ, अभी तो नहीं लग रहा है कि ऐसा होने वाला है और आगे होगा। तो इसके लिए कानूनी प्रक्रिया जो है आपको अपनाना पड़ेगा अगर आप ज़मीन वापस चाहते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।